हेलो गाइस तो एक बहुत बड़ी खुशखबरी है आप लोगों के लिए, खुश हो जाएँगे। ये मैं शर्त लगाकर कह सकती हूँ कि आप इस बात से, बात क्या है, मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने ये बताया था कि बैग लेस डे, मतलब कि ऐसे डेज होंगे स्कूल्स में जिसमें आपको बैग नहीं लेके जाना होगा। तो उस समय सिर्फ एक न्यूज़ थी, एक खबर थी जिसका मैंने वीडियो बनाया था। मैंने कहा था कि अभी इंप्लीमेंट नहीं हुआ है, तो उसी के बारे में आज का जो circular है, डिपार्टमेंट ने एक्चुअली ऐसा circular दिया है जिसमें आपको स्कूल जाना है लेकिन बैग को नहीं लेके जाना। देखो सुनकर अच्छा लग रहा है, मतलब अगर बैग नहीं लेके जाओगे तो सिर्फ एक्टिविटीज़ होंगी और नई नई तरीके की कुछ भी एक्टिविटी जो आप जो आपको इंटरेस्टेड लगते हैं या आपके टीचर्स करवाएँगे। तो अगर बैग नहीं लेके जाना इसका मतलब पढ़ाई भी नहीं होगी। तो उसका circular डिपार्टमेंट ने डाल दिया है। क्या है circular, अच्छे से समझते देखो क्या लिखा गया है, guideline for the ten bagless day regarding. देखो क्या कहा गया कि मतलब पूरे साल में दस दिन ऐसे होंगे जिसमें आपको स्कूल का बैग नहीं लेके जाना, वहाँ पे पूरे स्कूल का टाइमिंग जो होगा उसमें बैग लेके नहीं जाना, कोई पढ़ाई नहीं होगी, अलग-अलग एक्टिविटी होगी। अब इन एक्टिविटीज़ में क्या होगा, हालांकि ये स्कूल पे डिपेंड करता है कि वो क्या एक्टिविटी करवाते हैं, लेकिन फिर भी डिपार्टमेंट ने कहा है कि स्कूल के अंदर कुछ एक्टिविटी स्कूल के अंदर और स्कूल के बाहर विजिट करवा सकते हैं, एज ए पिकनिक भ्रमण पर लेके जा सकते हैं। ऐसा कहा गया है कि हो सकता है स्कूल के नज़दीक कोई पार्क हो या हो सकता है स्कूल के नज़दीक कहीं पर भी कोई ऐसी जगह, वो स्कूल डिसाइड करेगा, स्कूल के टीचर्स डिसाइड करेंगे कि कौन सी जगह हो सकती है। तो देखो यहाँ पे लिखा गया है कि कोई भी ऑप्टिमम कंडीशन होनी चाहिए, मतलब बच्चों के लिए सेफ्टी होनी चाहिए ऐसी जगह, या कुछ भी विजिट के लिए आप लेके जा सकते हैं। लेकिन ये डेज कैसे होंगे, बैगलेस डे, मतलब कि सिर्फ घुमाई या सिर्फ इंजॉय करना होगा, कुछ नई एक्टिविटी नई कुछ भी जो आप चाहते हैं शेयर कर सकते हैं। तो अभी circular आया है और अभी जैसे कि एग्ज़ाम भी ख़त्म हो चुके हैं मिड टर्म के, तो हो सकता है कि नेक्स्ट वीक या नेक्स्ट ये दिवाली के बाद हम कह सकते हैं कि दिवाली के बाद ऐसे अब देखो दस दिन है ना, तो दस दिन किस तरीके से डिवाइड किए जाएंगे ये डिपेंड करेगा स्कूल के ऊपर कि जैसे दो दो दिन हफ्ते में, या तो ऐसा हो सकता है क्योंकि टाइम कम बचा है तो हर हफ्ते में एक दिन हो सकता है कि एक दिन क्या किया जाए, बैगलेस किया जाए, ऐसा हो सकता है। अभी इसका प्रॉपर circular आया नहीं है, बस सभी डिपार्टमेंट ने ये कहा है कि टेन बैगलेस डे होने चाहिए। किस तरीके से होने चाहिए, क्या एक्टिविटी होनी चाहिए, उसके बारे में जैसे ही प्रॉपर भी circular आया नहीं है, जैसे ही आएगा आप लोगों के लिए वीडियो बना देंगे। लेकिन आप मुझे कमेंट करके ये बताइएगा कि आप इन बैगलेस डे में जब आपको स्कूल में बैग नहीं लेके जाना, क्या क्या एक्टिविटी चाहते हैं, जिससे कि पता चले टीचर्स को भी क्या क्या एक्टिविटी आप चाहते हैं वो करवाई जाए। हाँ, पिकनिक भी हो सकता है इसके अंदर कि नज़दीक कहीं आसपास में पिकनिक लेके जाया जाए, कहीं घुमाने लेके जाया जाए। तो आप ज़रूर कमेंट करके, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके बताइएगा कि क्या क्या एक्टिविटी करवाई जा सकती है। तो कैसी लगी खबर ज़रूर बताइएगा। हर एक क्वेश्चन, कुछ भी डाउट हो, डाउट हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, उसका वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगी। Thank you guys.